पंजाबी कल्चर बॉल्ई वॉर्ड में इतना क्यों चुका है पॉडी कल्च्र एक्टली तो दुनिया में सब ज़गा चुका है आक्टली क्या है कि पंजाबियों में एक चीज के वह खोश है हापी रहते है वाई जैसे वाैबोस केहते है हाँ, उनकी वाई भी ऐसी है, आपके लव लाइफ के बार में जानना चाहूंगा, उसकी फैंबली नहीं चाहती थी कियो कि मैं कुछ करता ही नहीं था, आपने लड़की देनी है तो बंदा सोचता है किया हम अपनी लड़की को बेजेंगे, यह करेगा क्या, मेरी जब शादी भी होगी, तो जैनूली मैं तब भी कुछ नहीं करता था, वो जादा पैसे वो डबल पैसा कमाती थी मेरे से, सिद्धू बहुत ही बोल्ड किसम का लड़का था, उसके मन में जो आता था, वो बोलता था, उसने बहुत सी चीज़ें ऐसी की, और कई लोगों को कई चीज़े नहीं अच्छी लगती, कई लोग कई चीज़ें नहीं सुनना चाते, उसने बहुत वो चीज़ें बोली हैं, जो आम सिंगर आम गायक नहीं बोलते, जब भी कुछ पंजाब में बुरा हुआ, जा किसी चीज़ के लिए भी वो अपन ली बोलता था, अब जो बंदा चला गय हम तो बस उसकी बाते हीं कर सकते हैं, उसके बारे में और क्या बोले हैं, बाते करना जरूरी है, कई बंदे आपके दिमाग से नहीं निकल सकते हैं, दोस्तों अगर आप एक पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री के फैन हो, तो आप इस इनसान को, इस लेजेंड को जानते ही हों ये एक बहुत जादा कॉन्विसेशनल एपिसोड है, आपको बहुत जादा मजा आएगा, इस इनसान ने जिन्दगी में बहुत कुछ देखा है, प्लीज इनके दिल को आज के टी आरेस के एपिसोड में जानिये, और इनकी नई फिल्म मौजा ही मौजा को थेटर में जाकर देखी है दोस्तों, कि पी गरेवाल उन टी आरेस फर फर्स ताइम क्योंकि ये लॉट कर आएंगे, ये एक आर्टिस्ट है, इनके दिल में बहुत कुछ है, इनके दिमाग ने बहुत कुछ सीखा है, जिन्दगी भर, और मैंने उन लर्निंग्स को, उन विज्डिम नगेट को इस पॉड्कास्ट में एक्स्ट्रैक्ट करने की कोशिश करी, एंजॉय तोडेइस एपिसोड, पॉड्कास्ट की शुरुआत, गिप्पी ग्रेवाल पाजी के साथ, थैंक यू कि अब घर आगा है पाजी, तैंक यू सो मच, मैंने तो इतना सुना कि ये पॉड्कास्ट इतना इंटरस्टिंग होता है, तो सारी टीम ने मुझे पता नहीं क्या-क्या बोल रखा है, तो मैंने गया कि वहाँ जाकर ही देखूँगा क्या हो रहा है, तो मैंने तो मैंने सेम बारी, कैसो आप लाइफ में? बहुत अच्छा हूँ जी, बहुत खोश हूँ, और बहुत अच्छी बहुत खुश हूँ, अच्छी जो टाइम चल रहा है मेरा, ये एक वो टाइम है मेरे लिए कि आप ड्रीम लेते हो, मैंने इसका ड्रीम भी नहीं लिया कभी, तो मेरे ड्रीम भी बहुत चोटे थे हैं, तो मेरे को उता है कि यार, फिल्में पसंद हैं, म्यूजिक कमाल हो जाएगी, तो ये तो कभी सोचा है नहीं था कि मैं ऐसे पॉपॉलर सिंगर बन जाओंगा, एक्टर बन जाओंगा, इस मुकाम पर पहुंच जाओंगा, कि लोग बोलेंगे कि यार, ये हो गया, वो हो गया, इसी चीज़ें, मतलब ये ड्रीम में भी नहीं था, तो आज उस पॉजीशन पर हूँ और हम सो हैपी और सो एक्साइटेड, जो मतलब आपने कभी सोचा भी नहीं आज आज आपके साथ, वो हो रहा है, प्यार मिल रहा है लोगों का, हर चीज़ है, तो और क्या चाहिए, ओके रीसंट फेज में अब क्या सीख रहा हूँ, आप की एक लाइफ ऐसी है, कि उसका स्ट्रेगल हमेशां बढ़ता है, कम कभी नहीं हो सकता, आलवेज बढ़ता है, आलवेज, अभी रीसंट ए, अगर मैं बात करूँ तो अभी केरियों जट्टा आई है, सो केरियों जट्टा ने सौक रोड कर दिया, तो उसने मेरी स्ट्रेग जतनी मर्जी हिट दी हैं आपने, तो वो लोग सब बूल जाते हैं, तो आपको फिर उसको याद दिलाना पड़ता है, स्टार बनना मुश्किल नहीं है, उसको सिस्टेन करना मुश्किल है, वहाँ पर खड़े रहना मुश्किल है, वो फिल्में बार बार आपको अच्छा प्रड़क्ट लेके आना, और आज की आज की क्या एक नॉर्मल बात है, आपको कोई फिल्म अच्छी लगती है, यह ज़रूरी नहीं है कि वो फिल्म मेरे को भी अच्छी लगे, तो अगर सौ बंदा फिल्म को अच्छा भी बोलता है, तो दस बंदे बोलते हैं कि अच्छी पрипरेशister पौश्ट लगे हैं, तो हमने लगता हैं तो हम नहीं गलत किया है, तो उस हिसाओ से जलते हैं, तो। करते हो तो कई चीजें ऐसी हो जाती है कि यार आपको ये नहीं करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए तो मुझे लगता है कि वो चीजों का दियान भी रखना चाहिए कहीं ना कहीं वो सुसाइटी में जो हमारी जॉब है हमें उसको दियान में रखके चीजें करनी चाहिए इस सब कुछ है हमारे लिए जी अब पंजाबी कल्चर की मैंने बंजे विस तरे पंजाबी कल्चर ही था तो पंजाबी कल्चर ने तो पंजाबी लेंगोईज पंजाबी कल्चर कई बार हम दर दर जाते हैं तो हमें लोग बोल देते हैं कि आप पंजाबी माबोली की पंजाबी क तक आपको पहुंचाया है उन लोगों ने यहां तक आपको लेके आए हैं तो कहीं कुछ जिन्दगी में ऐसा ना हो जाए कि उनको ठेस लगे जाओं उनको कुछ बुरा लगे बहुत सी ऐसी फिल्में होती हैं जैसे बहुत सी हिंदी फिल्में ऐसी होती हैं जिनके हमें आफर्ज आते हैं कि आप ये कर लो वो कर लो तो कई बार जब पूरा रोल सुनते हैं आप डिटेल में कि यार ये नहीं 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 यह नहीं मैं कर पाऊँगा क्योंकि इसमें यह रहता है तो वो चीजों का डर रहता है कि कहीं कईगी गलती से कभी कबार कुछ ऐसा न हो जाये लोग कहीं है घूँन हे क्यों किया हमने तो आपको इतना ट्रस्ट किया था, तो वो चीजों का बहुत द्यान रखना पड़ता है, बाकि तो सब को जो चल रहा है, पंजाबी कल्चर हमारी जिन्द है, जान है, अना सब कुछ होई है पंजाबी कल्चर बॉली वोड में इतना क्यों चाहा चुका है पंजाबी कल्चर तो दुनिया में सब जगा चाह चुका है तो आप देखो, आप गाने देखो बिलबोर्ड से लेके सब जगा अब तक पंजाबी गाने हैं, हिंदी गाना कोई नहीं मिलता पंजाबी, एक्टुली क्या है कि पंजाबियों में एक चीज मौत है कि वो खोश है जीसे वाईबोस कहते है ना उनकी वाईब भी ऐसी है कि वो जहां जाते हैं, रॉन का मिला हो जाता है तो हम स्ट्रेस नहीं रखते हम दिल पर कोई चीज इतना वो लेते नहीं हम मजे से जीते हैं हमें लगता है कि जो moment आपको मिला है ना जो हम अभी ये moment है लोग मुझे हमेशे लगता है कि कई लोग ना जिन्दगी बनाने के लिए ना जिन्दगी बनाने के चक्कर में जिन्दगी जीना बूल जाते हैं तो ये ठीक नहीं है तो जो जो चल रहा है ये ही है अरे future तो थौट है, कि प्रेज़ट जीना चाहिए जो आपको मिला है उस पे उसका शुक्र मनाओ वो चीजे हो नी चाहिए तो इसी वयर्शा से मुझे लगता है पंजाबी है जो वो प्रेज़ट में जीते हैं तो प्रेज़ट में जीते हैं तो वो हर copying तो enjoy कर रहे होते हैं so that's why जो culture है जो हमारा गाना है जो हमारी चीजें है अगर हमारी vibe की नहीं होती तो हमें फिटी नहीं बैठती अगर हमारी vibe की होती है फिर वो दिल से वाली बात हो जाती है इसलिए निकलती है और वैसी मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी पंजाबी गाना आता है फिल्म में जा कुछ भी आता है वो उसका जो vibe है वो हमारा थोड़ा loud and different होता है तो इसी वज़ा से शायद मेरी एक theory है क्योंकि इस show पर काफी सारे historians भी आते हैं political experts भी आते हैं इतने सदियों तक हमने इतने wars किये पंजाब में पंजाब रीजन में क्योंकि अगर कोई invasion होती तो पहले पंजाब में होती थी तो basically एक warrior culture है इसलिए हम present में जीना सीख गए बिल्कुल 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 इतना actually अभी तो मैं कही बिरह देखता हूँ कि हमारे पास अभी budgets उतने नहीं है हम फिल्में बनाते हैं otherwise war की जितनी फिल्में है तो वो अगर पंजाब में बने तो पंजाब का तो कोई रीज़ ही नहीं है हमारे warriors हरी सिंग नलुआ से लेके तो कहते हैं कि जब हरी सिंग नलुआ जी की death हुई थी तो किसी को बताया नहीं गया था कि वो नहीं रहे है तो मुगल आते थे तो वो ना नीचे जो कछेरा पहनते थे अपना तो उनका कछेरा ऐसे सुखा के ना तार के उपर डाल देते थे तो मुगल आते थे उस कछेरे को देखके वापस चले जाते थे कि अभी जिन्दा है तो यह डर था तो वो कशेरा नहीं हरी सिंग नलुआ जी का कशेरा था तो यह जो पैशन है जो चीजें है हमारे पंजाबियों में अभी जतनी भी चीजें करते हैं यह हर चीज पैशन से करते हैं पुरानी वार्ज निकाल लो सरदार अभी बॉर्डर निकाल लो किसी भाना जगा पे सरदारों की फौजें हैं हर जगा पे सरदार हैं तो हर जगा पे पंजाबी हैं तो यह हर जगा पे प्रेजेंट है मतलब ऐसा नहीं है कि जहां पे खड़े होगे तो फर खड़े होगे पंजाबियों का तो कोई थोड़ नहीं है अगर किसी के लिए खड़ गएा हड़के सब से बेस्ट बई फ्रेंड भी होते हैं। है। सच है। बिलक्ताय धाईए। हम ज़्यादा उत वहाइए हुआ। और मुझे लगता है कि होना भी चाहिए मैं तो बहुत इमोशनल हूँ मैं तो अपने घर में सबसे दाइमोशनल हूँ मेरे बच्चे भी अगर मैं किसी अपने बच्चे को मतलब डांट भी दू ना तो मैं बहुत कम डांटने वाला हूँ मतलब मैंने किसी बच्छे को कभी टच बी नहीं किया तो डांट भी दूँ अगर कभी कबार तो वो अगर मेरे से मैंने डांट दिया तो वो अपसेट होके चला गया तो पांच मिनट तक अगर म innovative अगर मेरे से नहीं बोला तो मेरा बोत खराब हो जाती है same, मेरे wife के साथ, मेरे मदर के साथ, सबके साथ मतलब मुझे ऐसा होता है, मैं क्यों इसे लड़ पड़ा मैं क्यों ऐसे कर दी अ, मैं बहुत इमोशनल हूँ वो हमारें अंदर है और ये अच्छी चीज है मुझे ऐसा लगता है, जिनके लिए आप, जिनके साथ कि कोई मेरा दोस्त मेरे साथ बोरा करेगा और हम भी नहीं करेंगे तो अगर कोई ऐसी चीज होती है तो हमें वह हर्ट होती है तो इमोशनल तो ही सबसे बड़ा सपना जो होता है न इस्पेशली लड़कों के दिलों में हाँ वह यह कि जो लड़की मेरे साथ स्टार्ट में थ मैं तो बहुत स्ट्रेगल में था अट टाइम हमारा अफेर था जब तो अट टाइम हमारी शादी भी बहुत मुश्किल से हुई है अपकी एज क्या थी जब रिलेश्टिप सब्सक्राट हुई I think she's 18 and I'm 19 अच्छा बट शादी भी हमारी बहुत अरली होगी I'm 21, she's 20 कैसे मिले आप मिले तो बस ऐसे ही मिले दरोदरी हाँ चंडी घड़ में तो दोस्त रहे तो हमें लगा के actually क्या था के मेरी फैमिली इस ओके उसकी फैमिली नहीं चाहती थी के शादी क्योंकि एक तो क्या था कि मेरा कुछ खाई ही नहीं था क्योंकि ऐसे नहीं है कि वो नहीं चाहते थे आज की डेट में बहुत मुझे प्यार करते हैं वो बट इशू क्या था कि मैं कुछ करता ही नहीं था आपने लड़की देनी है तो बंदा सोचता है कि यार हम अपनी लड़की को बेज़ेंगे ये करेगा क्या and even then मेरी जब शादी भी होगी तो generally मैं तब भी कुछ नहीं करता था मेरे पास कुछ नहीं था तो मैं उसके बाद कैनडा चला गया वाइफ के साथ तो हम दोनों वाँ चलेगे वहाँ जाके भी वो जादा पैसे वो डबल पैसा पैसा कमाती थी मेरे से तो मैं तो कभी इस जौब में कभी उस जौब में ये और अजू आ तो आपका ना तो रयाज हो रहा है ना जो मुझे एक कादा शो मिलता था उधर से मुझे छुटी नहीं मिलती थी काम से तो वो कहती है कि उस चक्र में शो भी रह जाता है तो इसके साफसे तो वो लाइन में तुम आई नहीं सकते तो मैंने एक काम छोड़ दिया तो मैंने काम छोड़ दिया तो बहुत टाइम उसको यह सुनना पड़ा कि इसकी गरवाली काम करती है और यह फ्री बैठा है यह वहूली है तो यह चीज़ सुननी बड़ी आपको जब आप पर चल रहा होता है तो वो आपको लगता है बट एक्टिली कहता है कि हमारी दोनों में आपस में बहुत एक अच्छा बाउंड था मतलब वी आर हास्बंड वाइफ से भी जादा वी आर हम दोस्त थे बहुत जादा हाना तो वो एक दूसरे को अंडरस्टेंड करते थे मतलब जैनूरली मेरे एक परस नहीं किया ना तो मैं नहीं कुछ कर सकता हाना तो मैंने एक्स्टारडररी मेनत की उसके चकर में हाना अलबम के लिए शोज के लिए मतलब मैं आज वी याद है कि मैं फर्स टाइम जब अमेरिका गया तो मुझे उन्होंने बोला कि आपको डेड़ लाख रुपए देंगे दो महिने का 에요 तू मंस में मुझे डेड़ लाख रुपए मिलना था और मैंने उन से बोला कि डेड़ लाख रुपए में मैंने कितने शोज करने हैं कि दो शोज पांच शोज वो के थिसका कोई बेए अगर जाना है तो तो तिरको शोज करने पड़े गे and can you believe मैं every day शो करता था मतलब कैसे शो करता था कि किसी के गर में चले गए महाँ दस लोग बैठे है तो मेरे साथ एक harmonium वाला बैठा है कि डॉलक वाला बैठा है कि गाओ भी तो मैं वहाँ भी का रहा हूँ किसी ने 500 डॉलर दे दिया उसको थे दो पहली कि थे कि एक तौ मेरे पैसे मर गए मैंने इतना काम किया तो मैंने यह नहीं पकड़ा मैंने यह पकड़ा कि अथने लोगों को पता लगए कि मैं आइसे गाठा है तो मुझे नेक्स टाम किसी और पर मोटर ने मुलाया उसने मुझे 3 लाख रुपए में बुलाया कहता कि जितने मरजी शो कराएंगे मैं कहा बाई करा ले ठीक है तो मैं 3 लाख में गया फिर मैं 2 में गया मैं 2 में गया फिर आहिस्ता इस्ता बिल्कुली गेम चेंज हो गई है न तो मतलब कि ये मेरे इस हाफ से शो होने लगे, मुझे ये चाहिए, इस सॉल में शो करो, ये पैसा लगया, ये टीम जाएगी, बला बला बला, तो वो अगर तब नहीं किया होता, तो इस मुकाम पे पहुंचती है, तो मेरी स्ट्रेगल का जो पार्ट था, वो अगर मेरी वाइफ मुझे पुश ना खरती, कमाता था, इसकी पासे लगता थै, मैं भी वह फिल आलबं करी, थर्ड आलबं करी, उसके लिए मिरे पेस बिलकुल पैसा नहीं था, पहली अलबं के लिए मेरे फ्रेंट सर्कल नें, जो मिरे कजन घञेरा, सारे बाहर बिठे थे, उन्हों deleting उपीसा बेजा मुझे, तो मेरे छोड़ा तो फैसे लेकर उन्हीं पैसों से टिकेट लेके आया, उन्हीं पैसों से अलबम करी, वो करी, तब जाके चीजें राइट हुई, टेक्स टाइम, इमोशिनली कैसे सपोर्ड किया था, बहुत किया, उन्हें बताया कि मैं ने तो इतना कुछ सुना life में ये चीज़ें सुनी तो आप मुझे सब चीज़ें अच्छी अच्छी लगती है क्योंकि actually क्या है मैं एक चीज़ सोचता हूँ अगर मुझे आज का पूछो अभी कि आपको कैसा लगता है मुझे ऐसा लगता है कि वो जो चीज़ें थी उस वक्त वाली एमोशनली वो अगर मेरी जिन्दकी में वो नहीं आते तो शायद मैं इस life को enjoy नहीं कर पाता तो शायद मुझे लगना था कि यार बड़े अराम से मिल गया मेरे में तो talent ही यतना है मैंने ये कर लिया मैंने वो कर लिया तो struggle जो वर्ड है ना ये हर बंदे की जिन्दकी में आना बहुत जरूरी है तो तब आया तो आज उसकी वज़ा से मुझे मज़े मज़ा आ रहा है कि यार हमाल है हमने ये किया था हमने वो किया था और बाकी क्या है कि बाकी जो लोग है ना तो जो आपके रिष्टेदार होते हैं या कई पर आपके circle में होते हैं जो मुझे that time जो बोलते थे कि यार ये कुछ नहीं करता इसकी बीवी सारा काम करती है वो आज कभी कबार मुझे wife बोलती है कि आज कल वो उल्टा बोलते हैं वो बोलते हैं कि सारा दिन इसका पती काम करता है और ये enjoy कर रही है ये कर रही है वो तो एक चीज़ तो रहनी है मैंने कहा कि ठीक है तो करो enjoy और और मज़े करो करो कि यह टाइम वापस नहीं आना और सबसे इंपोर्टन बचे बड़े हो रहे हैं तो अगर आप बिजी बिजी रहोगे वो बच्पन थोड़ी वापस आना है आना आप बोलोगे कि यार मैं टाइम वापस ले आऊ वो नहीं जो इसकी अभी क्यूटनेस है जो अभी आपको वो चीजे बोल रहा है उसने वापस जिंदगी भे नहीं बोल ली तो उसके लिए आपको टाइम निकालना चाहिए सब के लिए इस सब मेरे लाइफ गोल्स है अच्छा होने चाहिए और मैं आपको बता हूँ एक टाइम आ जाता है यह बाकी चीजे मैटर नहीं करती आपको आपको यही चीजे मैटर करती है और मैं आपको बता हूँ जब आपके लाइफ में कुछ बैड होता है कुछ अच्छा होता है कोई भी चीज होती है अच्छा होता है का मुझे नहीं पता अगर आपकी लाइफ में कुछ बैड होता है न तब आपको आपकी बीवी आपका मा आपके भाई वो याद आते है तो वो उनी के साथ शेयर करते हैं फिर गूम फिर के चीज़ें वहीं पे आती हैं वही आपको वो एक स्पोर्ट देते हैं जिस स्पोर्ट की कई बार आपको जरूरत होती है आपको हर थोड़े थोड़े टाइम के बाद उन चीज़ों की जरूर और आपको डिली यह चीज तो आपके दिमाग में आपको डिली याद करनी चाहिए सुबा उटके कि मैं बगवान का थैंक्स करूँ वाइगरू आपने मुझे जो दिया है वो मतलब पॉसिबल नहीं था आपको पताना चाहिए कि आपकी लाइफ में जैसे मैं बोलता हूं कि म नोगाना ला सकते हो यह भी पॉडकास में होगा खाना आने वाला आरे यही होदा पॉडकास्ट सॉरी है मैं खाना मैं यह बोले लगाओ कि मैं खाता भी बड़े खतरनाक तरीके से हूं एंजॉए अगर एक पंजाबी के सामने कोई और खारा होता है तो खुशी वाली बात मुजे स्चेश है पनीर अच्छा लगता आपको सब कूछ अच्छा लगता को इसा फूड दमार यह आप खाते हैं नहीं नहीं खाता मैं ना वैशल वैसे मैं दू-तीन चीजे ऐसी नहीं खाता जो लोग बहुत खाते हैं एक राजमा से इसा है मुझे भी पता नहीं क्यों अच्छा, वो पता नहीं क्यों, मेरा क्या है ना, जप होटल मेनमेट करता था, तो मैं होस्टल में रहता था, तो यह रोज ही राज़मा मनते था, तो मैंने इतना खालिए या जिन्दगी में, कि मैरा मनी अक गया अभ। मतलब आब मुझे पता नहीं किने साल के मेरे टेस्ट निए दिखा मेरे करमें दूर है बटा कि यह खाता नहीं कोई मुझे पूछता ही नहीं है फ़ोची तो बाती में चीजह का लेता हूं थोड़ी मश्रूम कम खाता हूं ओके तो बाती सब कह यह लेता हूं совсем क्षाया है ऑ अगर आपके बच्पन में मान लो कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ होगा जहां आप कोई चीज खा रहे हो मान लो मश्रूम खा रहे थे जो आप 4 साल करते तो आप मश्रूम खा रहे थे और तभी आपकी वज़े से पानी गर गया टेबल पर और आपकी ममी आ गई ममी ने आपको क्या कर दिया क्यों पानी किराया कि उनका भी दिन बुरा चल रहा था फिर आप उस दुख को और उस डर को मश्रूम के साथ असोशेट करने लगता है और फिर बड़े होकर आपको याद भी नहीं होता कि यह हुआ था लाइफ में पर आपको मश्रूम अच्छे नहीं लगत इतनी मुश्किल बिमारी तो कभी हो नहीं सकते है जिसका ना भी है यह चीज है मेरे को नहीं लग रहा कि यह होगा बढ़ा राजमा का लॉजिक तो मुझे पता है कि मैं जिंदगी में इतना खालिया था तो मुझे लगा कि अब खाना ही नहीं है तो वह मेरा टेस्टी खतम हो गया आप मेंटल हेल्थ और इंसाइजी के बार में सोचते हूं मैं सोचते हूं कभी कबार किसने किसी को मिलता हूं जिनके आगे कोछ होता है क्योंकि मैं I do lot of social लोगों के साथ मैं associate हूं काफी हमारी एक दो teams हैं पंजाब में they are doing बहुत अच्छा काम कर रहे हैं वो तो उ mental illness की वज़ा से यंग लोग हां यंग लोग भी बहुत मतलब हैं बा कभी कभी मिलता हूं तो मुझे वह चीज बहूत आड लगती है जब मतलब अजीब लगता है कि मतलब यंग लोगों को इतना को कई लोग बहुत स्ट्रेस ले जाते हैं कई लोग इसी वज़ा से स्ट्रे ने ये किया था, हम कुछ करी नहीं पा रहें, ये बहुत बड़ी गड़ बड़ा है, और दूसरा क्या है कि लोग कई बार आपको अपने आपके फादर के साथ कंपेर करने लग जाते हैं, वो चीज गलत है, तो आप पेरेंट्स भी कई बर आपने बच्चों पर कई चीज थो अपने लग जाते हैं, वो भी गलत है, वो एक मेजर मुझे लगता है कि वजा है इन चीजों की, एक सोशल मीडिया का भी बड़ा एंगल आ चुक है, आ चुका है, बड़ क्या है कि देखो बच्चा पैदा होता है न, तो आप पहले ही ये चीज बना लेते हो कई लोग, ये तो उसमें दो तीन फिल्में करी हैं, होसला राकदल जीत वाली करी थी, तो एक कैरियों जटा करी है, अभी एक कर रहा है, तो वो ये चीज़ें करता है कि वैसे ही उसको अच्छा लगता है, जब फ्री होता है वो कर लेता है, बड़ उससे पूचो कि तूने क्या बना है, और वो गेम खिलता है बहुत अच्छी, सुबह उठता है जाता है, तो मैं अब उसको बोलूँ के नहीं तू एक्टर बन, यार उसकी मर जी है ना, तो मैं अपनी चीज़ नहीं थो बना, मुझे एक्टर बना बसंद था, मैं एक्टर बना, मैंने उसको बला कि तूने क्या है, वो किता मैंने पलेयर बना है , मैं का डटन, मैं तरे लिए पूरी इफिट जितनी कर सकता हूं ऐसाफ़धर, भो मैं करूँगा, आगे तरी किसमत है ह। मेरे को कोई मिरा जैक नहीं है, मुझे कोई जानता नहीं है, मुझे वह चीज नहीए, मैं तरी जो ट्रे निंग च बहुत प्रेशर है वो चीजों का मुझे लगता है कि कई बार वो जिन्दगी एक है मतलब और पेरेंट्स भी पहले ही यह मत करो वो मत करो मतलब बच्चों को कहले ही नहीं देते बच्चे को चीजी नहीं कर देख बच्पन थोड़ी वापस आएगा हमने जो किया है वो क्यू भी अगल को फॉलो कर रहे हूं पंजाब की शान है है उनका वहि एक मैने मतब उनके एक कोछीग है मयांक मार्कंडे को एक उन्हां ठीव निकला जहां उन्होंने का कि या शुबंडे गिफ्टे नहीं वो पहले आज़ा स्पिनर कहलते थे बैटर थे नहीं और बैटिंग प पूरा पॉड़कास्स थोड़ा पंजाबी सेंट्रिक हो रहा है पर आई परसलिल कि हम थोड़े स्यादा पागलों जैसे हार्डवर्क कर सकते हैं हमें कुछ नहीं है यार काम तो आपको करना ही बढ़ेगा कोई चीज है अगर देखो ऐसे नहीं है कि आपके अंदर कोई चीज बिलकुल डाल सकते हो क्यों ने डाल सकते हो हर जगा पर आल सकते हो पैशन है आपका मन है कि आपने यह करना है आपने वह करना है तो यूपन डू एनीधिंग फिच वाइं मुझे बहुत अजीब लगता है कि यह जो हमने में डेल्ट की बात करी है इस्पेशली पंजाब र बट यह है कि जब दो तिन फिल्मों में आगी यह चीज तो बहुत ज़दा हाईलेट होगी तो अधरवाइस ऐसा नहीं है कि मुझाब में ड्रग ड्रग है ऐसा बिलकुल नहीं है मैं मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी वाइन का भी टेस्ट नहीं किया इवन मेरा और जैनुरली मेरा कोई दोस्त ड्रगी नहीं है मेरे को एक भी जानता हो कि कोई ड्रगी है हाँ ऐसा नहीं है कि है नहीं है बट वो सभी जगापे और दूसरा किया है कि किसी को आप जबरदस्ती ड्रग पे नहीं लगा सकते हो कई बार क्या होता है कि इशूज क्या हो जात मैं मानता हूं बार ऐसा नहीं है जैसे किई रहा हम यहाँ पर आ हैं कि लोगों को लगता है कि प। पठजाब में जाएंगे तो ऐसा ही विलकुल नहीं है असलिएत क्या है मतलब मुझे एसा लगता है ऐसा नहीं है कि पंजाब पंजाब में ही है पंजाब में भी है बट ऐसा नहीं है जैसे हम पिक्चरों में दिखाते हैं कि ड्रॉग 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 चल रही है वो लिए उड़ता पंजाब चली थी पंजाब उड़ता पंजाब ठीक चली थी पंजाब पर तब प्रॉब् जैसे कोई गोलिया चलाता गूम थोड़ी रहे यह फिल्में है फिल्म का तो बेस है फिल्म बेस है थाना थीजा जब हम बनाते हैं के इस इंस्पार्ड फॉम टू इस तो तब कुछ एरियों को लिम्टेर ले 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 लिया जाता है तो लेट इस नौट होल पंजाब तो समस्य जरू है ट्रक्स की और लगी हो यह गोर्मेंट बुरी तरह से केस को खतम करना है और अब तो बहुत अच्छा चल रहा है तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली उस पे बहुत फर्क भी बढ़ा है बहुत सी चीजें बैटर हो रही है और हो भी जाएंगी बट क्या है कि यह क चलते हैं पी रहे और ँझा खा रहे है बट वह यह है कि नशा कोई भी है नशा कोई भी है नशा शराब भी है जो सब जगह मिल रहा है अवیलिबल है नशा नशा ही ऐह नशा गलत इसको नहीं करना चाहिए बंदे को खुद को बताउना चाहिए एक तो आप अतना पैसा बर तो हमने भी तेरे लिए इतना कुछ किया है मतलब जो मैं आज कर रहा हूँ वो मेरा अकेले का थोड़ी है मेरे साथ सो बंदों के टीम है तो सब के घर चल रहे हैं सारे टीम के घर चल रहे है या आप ऐसा फैमिली मैन कहे रहो क्योंकि आप एक फैमिली मैन हो मैं समझता हूँ बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर सब लोग ऐसे बोले सब लोग ऐसे करें तो यह एफेक्ट करता है सब पे अच्छी चीज एफेक्ट करती है डेफिनिटली करती है और सब को बोलना चाहिए जैसे पहले-पहले था पहले-पहले बहुत बड़े फिल्म स्टार बहुत से लोग यह तमाको इन चीज़ों की एड करते थे अब नहीं करते है अभी चेंज हो रहा है तो मुझे लगता है कि अभी डे बादे जब सुसाइटी चेंज होती है वो एफेक्ट करती है वो सब चीज़ें करेंगे मैं खुद के परस्पेक्टिफ से एक चीज़ शेयर करना चाहूंगा मेरे आस पास मैं एंजिनियर हूँ बेसलिए मैंने एंजिनियरिंग कॉलेज से ग्राजुएशन ली फिर उसके बाद मैं मीडिया में एंटर किया और दो साल दो-तीन साल स्ट्रगल करी पर उसके बाद जब आपका करियर एक पॉइंट तक पहुंच जाता है फिर आपका स्ट्रगल थोड़ा सा कम हो जाता है लोग आपको पार्टी पे बुलाने लगते हैं जब मेरा वो अलाफेस स्टार्ट हुआ मैंने देखा कि यार यहां के लोगों का थोड़ा सा मॉरल कमपस खराब है बहुत ज्यादा ड्रग होते हैं बहुत ज्यादा जैसे मजूर बंडार कर की फिल्मों में होता था था न फैशन वो सब होता है और मेरे काफी सारे दोस्ट भी है फैशन की दुनिया से यह मैं जज्जमेंटल ही नहीं कह रहा हूँ पर आइफिल की उन लोग के जो मॉरल कमपस होते हैं वो थोड़ इसे बदल जाते है मीडिया इंडस्री की वज़े से मतला जैसे कि हम हमने आर्टिस्ट की बात करी कि आर्टिस्ट दिल से जब काम करते है तब सफ़ता मिलती है पर आर्टिस्ट अकसर गलत मॉरल कमपस को अपना आर्ट समझ कर बहुत बिखर जाते हैं यह मैंने भी खुद देखा देखो मैं आपको एक जहनोन बात बताता हूँ मेरे को ले लो आप मैं एक आर्टिस्ट हूँ मैं एक एक्टर हूँ मैं पार्टियों में बहुत जाता हूँ लोगों को मिलता भी हूँ और मेरे को छोड़ दो दलजीत पंजाब में ही पैदा हुआ है I know him he's my good friend दलजीत कोई नशानी करता वो कोई नशानी करता उसने कभी शराब नहीं पी उसने कभी कुछ नहीं किया पूरा भारत भी यह मानता है कि आप और दलजीत थोड़े से exceptional हो अप दोनों के images भी ऐसे exceptional है हाँ बट मैं और भी बहुत लोगों को जानता हूँ मतलब मुझे काफी artists जानते हैं जो सिर्फ अगर करते हैं तो वो मतलब पंजाब में ऐसा है कि वो अगर पीते हैं तो शराब पी लेते है हाना वो भी ऐसे नहीं कि आपको वो ड्रंक मिलेंगे कहीं अधर कभी हो दर तो मैं यहां पर आया बहुत टाइम पहले तो मैं एक बार आया तो एक दो बार यहां पर मुझे किसी ने बुलाया कि आजाओ उदर तो मैं बैठा गया तो इतना यहां पर openly चलती है चीज़े हाना तो मेरे तो समझ से ही हाना चीटिंग भी ओपन भी होती है मतलब यह तो बड़ी अन्बलिवेबल सी बात है तो बट यहां पर अगया कुल पर पर परसंटूब हो Lets परसंटूबेर सब्स्राइख क्या है कि मैं हमेशा सब को यह बोलता हूं कि आपको ना मतलब आप मेरे से question पोछ रहे हो मैं अपने answer बता रहा हूं अगर आप कुछ मुरे से ऐसा बलवाना चाते हो कि मैं उसके flow में बोल जाऊं तो यह मेरे पर है ना कि मैं क्या बोलूं क्या नहीं अब आपने तो अपनी job क कुछ होना चाहिए और वही बात हम पहले बात कर रहे थे कि जो आप अपने दिल से करते हो वही ठीक है यो आप आप दूसरे की किनोएक्शन से करते हो वो कभी भी ठीक नहीं हो सकता यह जो कॉशिशन हम कर रहे हैं मैं यह कोशिश नहीं कर रहा हूं कि आप से कुछ कॉशिश लाइफ में करते हो, अब मैं फिल्म करता हूँ, मैं फिल्म करता हूँ नॉर्मली एक logic किया है लोग, उनका logic है फिल्म हिट हो गई, तो हिरो बोलता है मेरी है, फुलोप होगी तो हो बोलता है मैंने डिरेक्टर को पहली ही ऐसी बोला था, ये रोडूसर ने तो अभी मुझे लगता है कि अगर आप किसी को देखके वो चीज़ें कर रहे हो तो आप ऐसे दूसरे को भलेम नहीं कर सकते हैं, कि इस सिटी तो सिटी, यह परसन टू परसन है, यहां पर भी बहुत लोग है, मुझे कई लोग मेरे यहां पर भी दोस्ते हैं, जो उनको मैं ब आप बात कर रहे थे कि पंजाम में नशाय जाए जाए यहां पर नशाय जाए तो आप यह तो मानते हो ना कि यहां पर नशाय भी चलता है बहुत, तो बिसीकली तो कहां से आता है, लीगल है, ओवर बोर्ड इसलिए नहीं जाता है, बहुत बहुत एक्सपेंसिव शेर है, से लोग खुद पर थोड़ा सा कंडूल कर लेते हैं पर ओवर ओन आवरेज यहां के लोग बहुत कुछ करते हैं, और सबसे बड़ा अनशाय सेक्स होता है, वो तो मतलब है, यहां पर है सब कुछ, ओके, पर हम हिट फिल्मों की बातें कर रहे थे हैं, आपने गा कि एक गु म्यूजिक में सब चीजों में यही सच है, कोई भी आर्ट फॉर्म में, नहीं नहीं, सब नहीं, सब चीजों में देखो, अब म्यूजिक में क्या है कि म्यूजिक हो गया, फिल्म होगी, सब में यही है, टीम तो ही है, राइटर लिखता है, वो कंपोज करता है, म्यूजिक वाला म्यूजिक करता है, गाने वाला गाता है, फिर राइट चीज डिलेवर होती है, सम्टाइम म्यूजिक वीडियो अच्छा बनता है, कभी नहीं मनता है, अब टाइम टाइम की बाद है, तो कई बार ये बार डिसकस भी हुई है, जब अंगरेजी बीट गाना आया, तो वो मुझे सबसे ऐसे लगा कि हानी ने बोला कि यार मैं अलबम कर रहा हूँ इसमें एक गाना करना है बाजी तो मुझे लगा कि यार हानी की अलबम है एक फेवर Bijan है इसके लिए तो वो गाने पे सबसे कम काम हुआ जैसे बिलकुली काम नहीं हुआ और उसका म्यूजिक एक बीट थी बनी हुई फटा फट एक छोटे से उसमें लेके हमने गाया तो डमी टाइप ही गाया था कि इसको फाइनल करेंगे उसके लास्ट जो अंतरा था हम पंजाबी में हमेशा लास्ट अंतरे में लास्ट पेराग्राफ में राइटर का नाम डाल व् Hause, टना प्लॉजेट का वीया जाना ते उसमें चृट अब के लाना संगोई तो जबके इतना बड़ा आ नीका ही तो इसमें ईवीट का नाम रहे Хणी बीट का नाम है बाकी सब में उसका बचारे का नाम है तो यह चीजएं सोची नहीं गयी थी कि ऐसे होंगी वैसे है कि हमने थाइलेंड शूट किया तो मैं कैनड़ा से आया तो बहुत उस वक्त का महंगा वीडियो था तो आफर डैट वो जो वीडियो डिरेक्टर थे उनके साथ कुछ किसी का हनी का कुछ उन्होंने कुछ बोल दिया पता नहीं क्या हुआ मैं सब हो गया तो हनी कहता कि हमने ये वीडियो नहीं करना मैंने का ठीक है तो मैंने कहा कि ऐसी आउडियो निकाल दो ओके है तो आउडियो हो गया आउडियो इतना हिट हो गया कि कमपनी वाले कहते कि हमें वीडियो दो वीडियो दो हनी कहता जितना पैसा उन्होंने वीडिय के लिए दिया था वो तो थाइलेंड खतम हो गया तो कहता है यहां पर बाजी कर लेते हैं तो पचास साथ हजार में उसका वीडियो बना ठीक है वो हम स्कूटर लेकर खड़े हैं यह वो बला बला और वो इतना हिट हो गया गाना बाद में कॉक्टिल में आ गया कहां तक चला अगर पंचे न लिखता अंग्रेज जी भी हीट ते तो यह सब की एफट है यह common है वो चाहे कोई बंदा माने जाहे ना माने बड़ यह सब की एफट है हनीवाजी आयते शो पर हाँ आपने मीम्स देखें क्या उस शो के उन्होंने का कि आपको दिल्ली में लेकर जाओंगा कुछ दिखाऊंगा कुछ महसूस कराऊंगा बड़ा मीम बन चुका तो अच्छा पर जब मैंनों उनसे बात करी लोग ना अकसर पॉड़कास से एक क्लिप उठा लेते हैं और उन्हें लगता है कि उस क्लिप की वज़े से पूरा पॉड़कास डिफाइन हो सकता है पॉड़कास करने के टाइम आपको अपने गेस के बार में कुछ पता चल जाता है बिलकुर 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 उसी तरह जवाब किसी के साथ काम कर तो कुछ पता चल जाता है hundred percent बिलकुर पतायो हने संग के बार में यह क्या खासे अट है लेकश ज एक चीज़ तो डावटी नहीं है कि हो वो नया था, स्ट्रेगलर था और मैं बहुत पॉपॉलर था पुझाम में तो इसे एड कि मैंने पाजी ये बनाया सनो तुम मुझे ऐसा हो गया, मैं कहा यार या तो मुझे समझ नहीं है, मतलब मैं ये नहीं हूँ, मैं नहीं कर सकता है ना तो इसे डोके पाजी, नो प्रॉलम, मैं दुमारा बना के लिएक आता हूँ मैं कई म्यूजिक ट्रेक्टर्स को आज भी उसकी एक्जामपल देता हूँ आप किसी को बोलो ना कि गाना अच्छा नहीं है, उसको ये मानना बड़ा मुश्किल होता है मतलब हर बंदे को हता है कि नहीं पाजी, इसमें क्या प्रॉलम है मैंने तो देखो ये किया है, ये अभी तक नहीं आया, ये वो नहीं आया मैं कहार, ये चीज़ें थोड़ी मैटर कर रही है, अभी तक नहीं आया नहीं अच्छा लग रहा मतलब मुझे नहीं जचा मुझे नहीं पनुषen अब मैंने गाना निकाला मैंने आपको सुनाया आप एक normal listener हो ये किसचीज क्या guarantee है कि आपको अच्छा लगेगा आपको अच्छा लगेगा आपने बोला कर अच्छा नहीं है ठीक है भाजी मैं नहीं बनाता हूँ वो कम से कम चार पांच बार मेरे को ले आया बना के लेके बना के लेके एंड उसका एक ही बात थी भाजी कोई बात नहीं हम बनाएंगे आपकी लाइफ का सबसे हिट बनाएंगे आपकी लाइफ का सबसे हिट बनाए तो उसने बहुत सी क्रेट की, वो चीजें जो जिस चीज के साथ वो आया था, जिस पैशन के साथ वो आया था, वो अपने मर्जी से काम करता था, कि मैंने यही करना है, ऐसा नहीं है कि चार साल के बाद उसने वो किया जो मुझे पसंद था, किया उसने वही जो उसे पसंद थ बट तब तक उसने वो मुझे पसंद लगने लगा दिया हना कि यार यह चीज़ आप सुनो यह चीज़ आप सुनो यह देखो हम यह करेंगे इस इस सम्तिंग नियू तो वो चीज़ें मुझे लगता है कि वो पैशन जजबा वो जो लेके आया वो कमाल था और वो हर बंदे में नहीं होता आप किसी की सुननी भी सुनो आप सबकी करो अपनी उसने करी अपनी पर वो मेरी सुनता भी रहा कि नहीं नहीं किसी दिन तो यह आएंगी उस चक्र में किसी दिन समझेंगे यह चीज़ तो हमें टाइम लगा बट हमने वो चीज समझी और आज तक वो मन्दा मना रहा है अच्छे गाने तैलेंटेट भी थे उनके दिल में पैशन भी था बहुत और फीड़बैट भी लेते थे बहुत बहुत और कई बंदे पैदा ही लाइम लाइट के लिए होते है हाना तो वो उसमें है इसमें कोई दोराए नहीं है वो कहीं पे भी जाता है कहीं पे भी पहुँचता है तो ऐसे नहीं हो सकता कि हानी सिंग कहीं पे गया है तो आप उसको इगनोर कर दो हानी बठा है तो वो उसमें है, आपके बारे में भी यह मान तो है, मेरे में उतना नहीं है, उनमें बहुत चीज़ें आई है, तो मैं थोड़ा बैसे सोबर हूँ कई चीज़ों में, तो पर एक प्रेजन्स होता है, हाँ वो है, बट वो और एक अलग चीज़ है, बट एक आप जैसे रनवी प्रेजर हूँ, मैं नहीं हो सकता है यह चीज़, तो वो हो जाता है कही लोगों में, जब उनका वो लो फेज हुआ था, जिसके बार में उनने बात करी अशुग, उनसे बात होती थी तब आप, होती थी, कम होती थी, इतनी नहीं, क्योंकि नमबर तो उसने चेंज नहीं न पर फोन होने लग गया, यह वो, एक्टली तो मैं आपको बता हूँ, मुझे लगता है कि मैं और हनी, दस बारा साल से नहीं मिले, मिले ही नहीं, तो अभी भी वो एक अलबम कर रहा है, तो जिसमें उसने मुझे बोला है कि पाजी गाना करना ही करना है, हमने इतने टाइम से गाना नहीं किया, तो मैंने गाना बनाया है, प्लीज आप आओ, तो कम से कम मुझे लगता है कि एक साल हो गया, इसको प्लैन करते हुए, कि मैं इस दिन दिल्ली आओंगा, मैं इस दिन दिल्ली आओंगा, कभी मेरा प्लैन कैंसल हो जाता है, दो बार, तीन बार मेरा प्लैन बना, मैंने उसको बोला कि मैं इस जट को आ रहा हूँ, तो बलीव करना अभी तक वो नहीं हुआ, तो अभी मैंने उसको बोला है कि मैं अक्टूबर में करूँगा, तो लेट सी के होप सो अक्टूबर ही कठे हो जाए बड़ फोन पर अभी रेगलर बात होती है, आप दोनों के साथ एक पॉड़कास करेंगे किसे आप आगे जा सकते हो म्यूजिक में, कैसे आगे जाते हैं म्यूजिक में कोई फॉर्मिला नहीं है, उपर वाले की देन होती है, किसी भी चीज़ में, फिल्म, कोई कुछ अगर हिट का फॉर्मूला हो तो फॉर्मूला हो तो फॉर्मूला नहीं है, सब बंदे और बंदा हिटी बनाता है, आज हम पॉड़कास्ट कर रहे हैं, यह हिटी बना रहे हैं, यह देखने के बाद लोग डिसाइड करेंगे कि हमें इंटरस्टिंग लगा, हमें नहीं लग पढ़ धाए कोई फ्लॉप पे कोई पैसे ही नहीं लगता ही लुगों के सामने film पहुंचती जंगपयों पहुच्टा पहुंचता पहुंचता फॉला पैसे ही होता है तो हम कुछ नहीं बहुब कर पते हुज smile जो अगला सवाल यह मैं कॉंट्रोवर्शल सवाल भी नहीं पूछव नहीं है मैं इसी टैलेंट स्पेक्टिब से पूछेड़ी क्यों कि मेंस्ट्रीम कल्चURE मेंस्ट्रीम कल्च genome स्थीधू मुसेवाला की हाईप पहुची पेशाथ के बाद फिर लोगों को बता चला कि यार इतना talented बना mainstream में पंजाब की बाते नहीं करो और पंजाबी music fans की बाते नहीं करो उनके career की शुरुआत आपके साथ हुई थी और बहुत बड़ा role रहा है आपका talent wise उनकी specialty क्या थी आपके according actually वो बहुत ही इसमें तो कोई दोर आए नहीं है कि bottle enter था मैंने जब अपनी music company launch करनी थी मैंने पहले भी एक तो बार ये discuss हुई है तो हमने किसी बड़े बहुती बड़े singer के साथ एक music video launch करना था तो at that time मेरा एक दोस्त अभी है नहीं इस दुनिया में तो वो he came to me के sir भी तो he came to me के एक सिद्व मुसे वाला करके ऐसे एक नया लड़का है तो इसका गाना करना है तो सब बंदे ऐसी ले ले लेते हैं कि पता नहीं को है तो जब मैंने गाना सुना तो वो so high गाना था तो मैंने जब सुना मैंने गाना इतना अच्छा गाना मैंने कभी सोचा ही नहीं था मैंने कांटीनूसली कितने दिन मेरी गाड़ी में सुनता रहा तो मैंने उसको बोला कि यार लेकिया company इसी से start करेंगे तो मेरे सब team ने बोला कि आप क्या कर रहे हो एक नए लड़के के साथ company मैंने का यार यह तो और भी अच्छा है अगर नए लड़के के साथ हम talent के साथ company launch करेंगे और गाना चलेगा और लोग कितना हमें accept करेंगे कि यारे नहीं हमने talent के साथ किया है ना के fame के साथ so talent होना चाहिए तो वो touchwood इतना चला गाना तो तब तक के एक दो सिदू के और भी गाने आगे थे वो भी चलने शुरू होगे थे तो हमारा दूसरा तीसरा गाना फिर यह आ गया उसके बाद यह तो इतना ही बड़ा हेट हो गया बट क्या है कि ऐसा नहीं है कि उनकी death के बाद वो मेंस्ट्री में पहुंचे है ड्रेक बगारा उनको पहले से follow करते थे तो वो सब लोग उन तक पहुंच चुका था सिद्धू और दूसरा क्या है कि देखो उसको किसी की जरूरत नहीं थी जो मुझे लगता है मैं हमेशा कहता हूँ जैसे मैं या कि लोग मुझे बोल देते हैं कि आपने गाना निकाला so high यार ये तो मैं वही बात बोलता हूँ कि टैलन्ट को थोड़ी को रोक सकता है अगर मैं नहीं निकालता वो किसी और निकाल देना था तो चला तो गाना ना चला गाना इसमें हमारा तो कोई effort ही नहीं है हमारे लिए ये हो गया कि हम भी जुड़ गे उसके साथ एक बड़े टैलन्ट के साथ हम भी जुड़ गे तो unbelievable success थी वो और जहां जहां तक उसका गाना गया जो भी सुनता था उसका फैन होता था और आज की डेट में भी मतलब उसके बाद भी उसके गाने हर ट्रेंडिंग लिस्ट में नंबर वन पे हैं तो उसका तो कोई तोड़ी नहीं है और टैलन्ट और क्या होता है मुझे ऐसा लगता है कि टैलन्ट थोड़ी कभी मरता है टैलन्ट तो रहता ही है और वो तो रहे गई जब पहली बार आपने उनका गाना सुना था उस दिज़ पहली बार सुना था तो आपके लिए स्ट्राइकिंग फीचर क्या था उनके म्यूजिक के बार और गाईकी का जो लहजा है हर बंदा अपने स्टाइल से गाता है मतलब सिद्दू कैसा था वो अपना नया ट्रेंड लेकर आया ना तो किसी ने कॉपी किया ना उसने किसी को कॉपी किया ना उसको कॉपी कर सकता है क्योंकि वो अलगी था वो जोन ही अलग था, Compositions ऐसी लेके आया, Feel ऐसा लेके आया मतलब सिंगिंग में उसने ऐसा ऐसा कुछ गा दिया और शुरु शुरु में लोगों को लगता था कि बहुत सीधा सीधा गाता है और उसने इतना टेडा गाया और उसने अपने, मतलब नॉमल गानों में भी अपनी गाय की इतनी वाख खूब दिखाई इतनी बारिक्की में गाता था वो और ऐसा नहीं था कि ऐसे ही बंदा आ गया और स्टार बन गया सीखा हुआ लड़का था बहुत और टच वोड आज भी जो गाने आ रहे हैं एक और नारेटव है कि लोग उनके पेरेंट्स के बारे में बहुत ज़्यादा सोचता है उनसे बात होती है आप जी री कैसे हो अब ये तो देखो ये तो क्वेस्टिन ही मतलब जिनका बेटा एक ही एक बेटा है वो ना हो तो वो कैसे होंगे सो वो तो obviously actually उनका दुक थो ना कोई समझ सकता है मतलब हम उनको आप उनके साथ दुक बांट सकते हो आप कर सकते हो बटो उनकी तरह फील थोड़ी कर सकते हो उनके लिए तो जो है वो तो उनके सिर्फ प्यार बेज़ सकते है हाँ, और कुछ नहीं है, और क्या है कि वो फूइल करते हैं, गर, देखो, आपका बेटा हो, सुपरस्टार, मतलब गर पे रहनक लगी रहती है, मिला लगता है, मतलब ऐसे लगता है कि यार सारी दुनिया यही है, अब वही नहीं है, तो अब क्या होगा, मतलब उनके लिए तो जो उन पे बीट रही है, वो तो कोई बंदा महसूस भी नहीं कर सकता है, तो मैं तो मतलब ऐसा किसी के साथ भी नहीं हूँ, बचारे जो लाइफ उनकी होगी, अभी, जैसा वो फील करते हैं, जबके सारा पंजाब, सारा पंजाबी, सारी दुनिया उनक अपनी स्पोर्ट देता है, बट फिर भी मतलब जो हो गया उसके लिए तो कुछ है ही नहीं है, सारी मैं यह पूछ रहा हूँ, आप से रिलेटिडिक जीए, आपने क्या सीखा है, पूरे फेस से, इस चीज़ का तो मतलब हर बंदे का अपना अपना लेजा है, सो सिद्दू बहुती बोल्ड किसम का लड़का था, उसके मन में जो आता था, वो बोलता था, उसने बहुत सी चीज़ें ऐसी की, और कई लोगों को कई चीज़ें नहीं अच्छी लगती, कई लोग कई चीज़ें नहीं सुनना चाते, उसने बहुत वो चीज़ें बोली हैं, जो आम के लिए इसने बोला है। जब भी कुछ पंजाब में बुरा हुआ चाहए कि CAR पनल acabar भी Kenya और भी वह ओपनली बोलता था। काहिश ने काहिश के लिए बुदा लेगए लेगए की समन्सफिति की आइए उसके बारे में और क्या बोले है ना बाते करना जरूरी है कई बन्दे — आपके दिमाग से नहीं निकल सकते सिद्धू आपके या प्रेजेंट ली वो फिजिकली वो प्रेजेंट है या नहीं है बट वो… लोग उसको बुला नहीं सकते वोगे बहुत से आर्टिस्ट हैं, बहुत कई लोग हैं, कभी कबार पैदा होते हैं तो वो तो एक ही था, मतलब बहुत टाइम के बाद, तो अभी चमकीला जी की बात करते हैं तो जब मैं चोटा था, मैंने अपनी लाइफ में पहला जो शो जिसको आखाडा बोलते हैं, वो चमकीला जी का देखा था तो मैं बहुत चोटा था, फस्ट रो में बैठा था, तो थोड़े टाइम के बाद ही उनकी डेथ होगी तो तब मुझे पता नहीं था, कि वो कितने बड़े आर्टिस्ट हैं, क्योंकि मैं बहुत चोटा था तो आइस्ता इस्ता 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 बता लगा तो अभी तक आप आज देखो आज हमकीले के उपर फिल्म में मन रही हैं तो कितना वक्त हो गया है तो लोग भूल थोड़ी रहे हैं वो उसके जादा आप लोगों को बताते जा रहे हो आप अपने बच्चों को बताते जा रहे हो तो सिद्धू इस लाइक वन अफ देम एक आखरी सवाल है उनसे रिलेटड़ पर इस अब रो वो कैसे था बहुत अच्छा था बहुत अच्छा था और मैं आपको बताऊँ वो बहुत ही श्रीश बच्चा था मतलब टच्छ वोड जितना मेरे साथ एक्वेशन रही है मैं सीनियर था तो मेरे साथ बिलकुल ऐसे नहीं था क्योंकि मेरा जो कजन है हमारा पाना तो बिलकुल मेरा जो राइट है तो वो उसके साथ बहुत फ्री था तो दे आर लाइक ब्रोज वो कांड आफ फिल था उनका न तो मेरे साथ था कि थोड़ा ऐसे उनको हो जाता था कि भाई आ गया है तो थोड़ा वो चीज मैंने कुछ भी उसको बोला है न तो उसका हमेशा यह था हाँ भाई ठीक है भाई हाँ ठीक है भाई हाँ बिलकल भाई गले कोई नहीं यह यह वो है मैंने जब उसको बुलाया वो तब ही प्रेजन्ट हुआ कभी ऐसा नहीं है तो अब कहा कि मैं उसको इतना जतना मैं जानता था मेरे सिर्फ ये जानता था मैं कि वो इतना अच्छा है, वो इतना शरीफ है गर पे आया, सब को मिलना मेरे बच्चों के साथ, सब के साथ वेरी गुड तो मैं बहुत ज़्यादा उसके साथ वो नहीं था तो वो लोग थे आपस में तो मैंने तो कभी ऐसा मतलब अक्सपेक्टड भी नहीं था, अब क्या है कि बहुत सी चीजें आपको जब लोग बोलते हैं कि ये गुसे वाला था, ये ऐसे था, वैसे था तो मुझे तो लगता नहीं है अतना क्यों कि हमारे फंक्शनों में भी बहुत आया हम बहुत चीजें सेलिबरेट करी तो मुझे फिर भी ऐसा लगता है कि देखो लोग गओं की एक निचर है मतलब उसको जतना प्यार पहले मिलना चाहिए था, उसके बाद मिला हर चीज़ को जतनी नेगेटिविटी जतनी चीज़ों का उसने सामना किया मतलब उसके घर पे कभी कुछ हो गया कभी बाहर लोग आके बैठके, दरने पे बैठके कभी किसी ने कुछ बोल दिया, कोई कोई कमप्लियनट फायर होगी, कभी कुछ हो गया मतलब उसने सही माइने से जतना वो सुपरस्टार था उतना अपने talent का enjoy ही नहीं किया उसने मतलब उतनी stardom का enjoy ही नहीं किया उसकी family भी stress में रहती थी कभी यह हो गया वो गया उसके बाद यह चीज होगी एक comment पढ़ा था मैंने एक video के नीचे जहां लिखा था we hope you rest in peace but also rest in power उनके एक legacy है वो तो है actually कहना वही चीज है कि जो audience है आप जितना मर्जी बोलो आप किसी का vote खरीज सकते हो दिल थोड़ी खरीज सकते हो दिल कैसे खरीज लोगे आपके अंदर जो है अब तो वही चीज वो है अगर मैं किसी को प्यार करता हूँ तो मैं करता हूँ मैं हो सकता किसी के सामने जाके ना बोलू ये करू वो करू इनर तो मेरा वही है ना तो वो चीज़ों तो रहेंगी रहेंगी sorry ऐसी बात है करी पर पता नहीं आपके साथ मैं भी बहुत एकदम खुल चुका हूँ आपकी presence ऐसी है कि बहुत दिलवाली बाते होती है शायद इस रिफ्लेक्शन ओव यौर ओन हार्ट एक आखरी सवाल आपके क्योंकि बहुत सारे म्यूजिक अस्पारिंग म्यूजिशिंस ये वाला पॉडकर्स सुन रहे है एटलीस जो इंटरनेट पर नारेटिव अब है वो मैं आपको बताऊंगा पहले फिर आप बता दे ना कि ये सच है कि गलत तो बहुत सारे यंग म्यूजिशिंस ये मानते कि अब फिर से इंडिपेंडनेट म्यूजिक का एक राइस हो रहा है देश में और होते जाएगा और जैसे इतने सालों तक पंजाब की बाते नहीं करो देश भर की बाते करो शायद पंजाब एक exception है पर देश भर में इंडिपेंडनेट मूजिशिंस का इतना ज्यादा प्रेजन्स नहीं था 90's में एक phase था जहां यूफोरिया, पॉप मूजिक, वो सब आरियन्स पर अब फिर से एक वो पॉप मूजिक का फेश स्टार्ट हो रहे, प्रतीक कुहाड के साथ या रिट विज ऐसे लोगों के साथ मैं पंजाब इंडस्टी बात ही नहीं कर रहा पर लोग ये मान दें कि ये जितने भी musicians है ये आगे जाकर फिल्म इंडस्टी से भी ज्यादा बड़े बनने माद है आप ये मान तो बिल्कुल मुझे तो हमेशे ही ऐसा लगता है कि हमारे प्राब्लम क्या होती है कि Bollywood में जो प्राबलम हा रही है जो पंजाब में नहीं है पंजाब के जतने बड़े singers है ना वो independent है वो खुद का गाते है खुद का गाते है खुद आते है यहाँ पे जो singer आता है ना establish होने लगता है वो सबसे पहले जाकर किसी music director के पास जाता है वो playback में चला जाता है तो अब playback में प्राबलम क्या है कि हम जो पंजाब में बठे है हमें तो शकल ही नहीं पता लगती कि कौन है बंदा क्या है बंदा बहुत से artist बहुत ज़्यादा है हमें पता ही नहीं होता बहुत से countrys में लोगों को नहीं पता होता माझाब में क्या होता है, कि किसे के दो गाने भी आए आ ना सूपर हाट हो गए, पुरी दुनिया को पता होता है कि यार ये बंदा है, क्योंकि वो खुद के म्यूजिक विडियो से हिट हुआ है वो अपनी शकल से हिट हुआ है, सीधा गाना उसी का चल रहा है अब गाना किसी का है तो अक्षे पाजी सिंग कर रहा है तो हमें पता ही नहीं चलता कि हनी क्यों हिट हुआ था कि हनी बॉली वोड फिल्म्स में खुद फीचर करने लग गया था वो गानों में खुद आ रहा था और जब उसकी शकल है साथ में तो हमें पता था कि यह हनी सिंग है जैसे मैं यहा पर आता हूँ तो बहुत से लोगों को आज तक कई बर लोगों को यहीं नहीं पता कि इंग्रेजी किसी और का इपो नहीं वो मेरे ही फॉल्ट है क्यों कि मैं यहां पर आया ही नहीं मैंने अपनी शेकल ही नहीं दिखाई तो अब मुझे ऐसा लगता है कि अगर इंडीपेंडनेट म्यूजिक करना है तो आप लोगों को इंडीपेंडनेनट गाने निकालने पडएंगी आप लोगों को एक effort मारना पड़े गा, struggle मारना पड़े गा कि उस गाने को properly promote किया जाए, और बैंग आ परपर बैंग उन किया झाए तब जाके वे गाने चले कि पंजाबी आइस ऐसा करते है तो जितने भी आर्टिस्ट हेट है वो सब इसी वज़ा से हेट है उन्हें के अपने इंडिपेंडनेट गाने और उन्हें उन पर जोर लगाया तब जाके गाने हेट हुए इसे टोटली कहते हैं न्यू एज मीडिया जैसे पॉडकर्स भी मतलब एक नया फेस स्टाट हो रहा है मीडिया बिल्कुल बिल्कुल इस्पेशली हमारे देश में बहुत जादा ऑपर्चूनिटी बहुत के लिए बहुत है वैसे तो इंडिपेंडनेट म्यूजिक आप पूरी दुनिया में देखो सब ज़गे हीट है सिर्फ बॉलीवुड में पहले बहुत हिट था अभी पीछे नहीं रहा तो अभी फिर अगर ग्रो कर रहा है तो डेफिनिटली इनको वो चीज़े क्योंकि मैं आपको बताऊ अगर मैं हम मेरे मेरा करियर आप देखो तो मेरे जो अभी रीसेंट पीछे गाने थे तो मेरा म्यूजिक उतना हिट नहीं था जितनी मेरी फिल्मेट है तो मैं अगर पांच साल पीछे जाओं तो मेरा म्यूजिक बहुत ज़ादा हिट था तो अभी I'm doing a new album तो मेरा उस new album पे बिलकुल यही फोकस है सब के प्लस माइनस सुने एक पूरी टीम सेट अप करी के यार हम इसको देखे हमें क्या कमी है आउडियन्स तोड़ी चेंज होगी आउडियन्स ने तो गाना सुनना है उन्होंने पैसे देखे चीज लेनी है अगर वैसे करेंगे तो डेफिनिटली कुछ अच्छा रिजल्ट मिलेगा अगर नहीं करेंगे तो रूटीन में करेंगे जो आगया कर लो तो फर वो ऐसे ही है थोड़ा वो फीड़बैक लेना चाहिए और मैं आपको यह बता हूँ कि ऐसा बिलकुल नहीं है कि अगर कई बार कोई बंदा बिलकुल नया आता है ना टैलेट वो भी नए गाने लेके आता है तो कई बार आपको वो इतना सिखा के जाता है कि वो कुछ नया लेके आता है यार ये चीज हम तो करी नहीं रहे मीडिया में रहकर मैंने यह सीखा कि कभी आर्टिस्टिक घमंड नहीं होना चाहिए वो तो बिलकुल भी नहीं अगर आर्टिस्टिक घमंड आ गया मतलब करियर खतम हो वो तो बिलकुल भी नहीं आपको सीखना चाहिए आपको समझना चाहिए अब मैं तकरीबन हर फिल्म देखता हूँ हर बंदे का गाना सुनता हूँ और मैंने कभी आई तक यह भी नहीं किया कई बार मैं सुन रहा होता हूँ मुझे अच्छा लगता है मैं सबकी स्टोरिज डालता हूँ सबके गाने सुनता हूँ फिल्मों की भी स्टोरीज डालता हूँ कई पर मुझे आर्टिस जानता भी नहीं होता मुझे अच्छी लगती है चीजे तो मैं डूंड के करता हूँ वो मुझे अच्छा लगता है अगे बस यही था पॉड़कास कैसा रहा बहुत अच्छा रहा है और मजा आया ऐसे लगा के बाते ही हुई है बहुत अच्छा लगा आपसे मिल कर अब पता चला है कि आप गिपी गरे और क्यों बने हो तो थैंक यू बाजी विश्यू वाल दे बेस्ट विश्यू ईवन मोर लव एवन मोर सकस्स और डेफिनिटली आपसे फिर से मिलेंगे और पॉड़कास्टिंग करेंगे आपके सारे तो दोस्तों ये था आज का पॉड़कास कुछ अलगी हो गया ना पहली बार मेरे गैस ने मेरे सामने लंच किया पर ये है मुंबई की असलियत हर कोई यहाँ वहाँ भाग रहा होता है और इसलिए जो लोग मुंबई के बाहर अपने प्रोफेशनल करियर्स बनाते हैं उनके परस्पेक्टिव जानना उनके लाइफ एक्सपिरिंस जानना मुझे बहुत अच्छा लगता यही है पॉड़कास की खासियत कि यार यह इतना बड़िया जॉब है ऐसी कॉन्वसेशन ना मैं पार्टी में भी कर लेता मैं चिलिंग के वक्त भी कर लेता पर यह मेरा काम है बताइए कैसा लगा आज का एपिसोड और अगर अब पहली बार TRS के पॉड़कास सुन रहे हो या देख रहे हो तो प्लीज हमारे बाकी एपिसोड भी जाकर देखिये सुनिये बहुत सारे लोगों से बहुत सारे इंडस्ट्री एक्सपोर्ट से बात करिये आपको बहुत अच्छे लगेंगे हमारे पॉड़कास अंतल नेक्स ताम कैस्व रन्वीर ने टीम नमस्ते लव यू अल